Hello everyone, good morning to all of you. Welcome back once again lecture number 5 over the combinations, जहाँ पे पिछली क्लास को हमने लीव किया था उसी के आगे कनेक्ट करने का प्रयास करेंगे। तो एक क्वेश्चन से आज हम स्टार्ट करेंगे, उसी के आगे हम लोग प्रोसीड कर रहे हैं जहाँ पे पिछली क्लास को हमने लीव किया था। Okay, write down question. A mixed table tennis, a mixed table tennis match is to be match is to be organized organized taking 9 married couple, okay, taking 9 married couples, okay, find number of ways of number of ways of या ऐसे कर दें, find number of ways, find number of ways if, एक कंडीशन इसमें डाल दे रहे हैं, find number of ways if no husband wife, no husband and wife play in the same match, play in the same match, okay, clear है। तो क्वेश्चन जो हमारा है उसको पहले समझने का प्रयास करते हैं। एक टेबल टेनिस है, जैसा कि आ-, आप लोग को पता भी होगा कि टेबल टेनिस में 4 प्लेयर होते हैं, 2 प्लेयर एक साइड होते हैं, 2 प्लेयर एक साइड, ओके। जैसा कि ये टेबल टेनिस का एक, आ, प्रोटोटाइप हमने यहाँ पे बना दिया है, ओके। इसमें अगर टेबल टेनिस की हम बात करें, थोड़ा सा मैं यहाँ पे लिखता हूँ, in table tennis, in table tennis number of player, number of players 2 भी होते हैं और 4 भी होते हैं। यहाँ पे मैं 4 मान के चल रहा हूँ, ओके। नंबर ऑफ प्लेयर्स की अगर हम बात करें तो 4 होते हैं, ओके। तो 4 प्लेयर हैं यहाँ पे। 4 प्लेयर किस तरीके से होंगे, 2 एक तरफ होंगे और 2 दूसरी तरफ होंगे, जैसा कि मैंने यहाँ पे बना लिया है। यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि 9 मैरिड कपल हैं, ओके, यानी कि 9 कपल्स हैं यहाँ पे जिसमें हस्बैंड और वाइफ है। कंडीशन यहाँ पे ये है कि इसको कितने तरीके से खेला जा सकता है, जबकि कंडीशन यहाँ पे ये है कि कोई भी हस्बैंड, कोई भी हस्बैंड अपने वाइफ के साथ नहीं खेलेगा, कोई भी हस्बैंड अपने वाइफ के साथ नहीं खेलेगा। इसका मतलब अगर मैं थोड़ा सा समझने का यहाँ पे प्रयास करूँ, अगर मैंने जैसे मेंस को यहाँ पे डाल दिया एक तरफ और वुमेन्स को एक तरफ, ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूँ कि ताकि हम समझ पाएँ कि क्या यहाँ पे केस बन रहा है। जैसे अगर मेन 1 यहाँ पे है तो उसकी वाइफ को मैंने यहाँ पे डब्ल्यू वन से बना दिया। इसी तरीके से अगर मेन 2 होगा तो उसकी वाइफ कौन सी होगी? W2। इसी तरीके से मैन थ्री अगर है तो वाइफ कौन सी होगी? W3, and so on up to इस तरीके से नाइन कपल्स हैं यहाँ पे। तो हमने मान लिया कि मैन नाइन और डब्ल्यू नाइन, इस तरीके से नाइन कपल्स हैं। ओके, यहाँ पे कंडीशन ये है कि इन सभी को यूज करके टेबल टेनिस को प्ले करवाना है। लेकिन अगर जैसे मैंने एम टू को सेलेक्ट कर लिया, मैन टू को मैंने सेलेक्ट कर लिया, तो वाइफ टू नहीं रहेगी। ओके, इसी तरीके से अगर हमने एम थ्री को सेलेक्ट कर लिया, ओके, तो डब्ल्यू थ्री नहीं रहेगी। दैट मीन्स कि अगर हमने एम थ्री सेलेक्ट कर लिया, मैन एम थ्री हमने सेलेक्ट कर लिया, तो डब्ल्यू थ्री ना होके वो किसी के साथ प्ले कर सकता है मैच को। डब्ल्यू थ्री ना होके वो W one, W two up to W nine में से, यानी कि वाइफ नंबर नाइन में से कोई भी वाइफ के साथ वो प्ले कर सकता है, सिर्फ अपनी वाइफ के साथ वो मैच को नहीं खेल सकता। इसी तरीके से अगर मैंने एम वन को सेलेक्ट कर लिया, दैट मीन्स कि मैन वन, तो उसकी वाइफ वन जो है वो अपने वाइफ के साथ मैच को नहीं खेल सकता, वो किसी और के साथ मैच को खेल सकता है। उम्मीद करते हैं ये कंडीशन समझ में आ गया होगा हो क्या रहा है। दैट मीन्स कि मैं किसी दो व्यक्ति को अगर फिक्स कर लिया, जैसे अगर मुझे प्ले कराना है, मैंने यहाँ पे मान लिया कि मैन टू एक एक साइड है, दूसरी तरफ एम थ्री है। ओके, समझिएगा, एम टू एक तरफ है टेबल टेनिस में और एम थ्री दूसरी तरफ है। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे डब्ल्यू टू नहीं हो सकती और यहाँ पे डब्ल्यू थ्री नहीं हो सकती, बाकी कोई भी वाइफ हो सकती है। ओके, यानी कि जिन दो मैंस को हमने सेलेक्ट किया है, जिन दो मैंस को हम सेलेक्ट करेंगे उनकी वाइफ्स को यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, डिस्कार्ड करना पड़ेगा, वो इस मैच का हिस्सा नहीं बन पाएंगी। ओके, उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। तो इसका मतलब यह हुआ कि अभी हम टोटल नंबर ऑफ प्लेयर्स की बात करें, now in initially in initially अगर हम बात करें total number of players, total number of players की अगर हम बात करें तो कितने हो जाएंगे, nine men plus nine wife, इसका मतलब एटीन, कितने हो जाएंगे, एटीन प्लेयर्स। अभी स्टार्टिंग में एटीन प्लेयर्स हैं, लेकिन जिन दो मेंस को अगर हम यहाँ पे, जिन दो मेंस को, जिन दो मेंस को हम यहाँ पे लगाएंगे दो साइड, उनकी वाइफ्स को डिस्कार्ड करना पड़ेगा। दैट मीन्स कि अगर हम यहाँ पे फिक्स कर ले नंबर ऑफ वेज की अगर हम बात करें, नंबर ऑफ वेज की अगर हम बात करें, जैसे नाइन मेन में से हम किसी दो को सेलेक्ट कर ले रहे हैं। ओके, नाइन मेन में से किसी दो को मैंने सेलेक्ट कर लिया। ओके, दैट मीन्स कि नाइन सी टू हमने यहाँ मेंस को सेलेक्ट कर लिया। ओके, मेंस के लिए हमने सेलेक्ट कर लिया। जिन दो मेंस को हमने सेलेक्ट किया है, जैसे यहाँ पे मैंने मान लिया हमने यहाँ पे मान लिया कि M2 और M3 को हमने सेलेक्ट कर लिया, M2 और M3 को हमने सेलेक्ट लिया। इसका मतलब इनकी इन दोनों वाइफ्स को, यानी कि जो W2 और W3 है ये मैं नहीं ले सकता। इसका मतलब वाइफ के केस में जब हम सिलेक्शन करना स्टार्ट करेंगे तो उसमें दो पहले से ही डिस्कार्ड हो गई हैं जो उस मैच में नहीं हो सकते हैं। यानी कि टोटल अगर मैं वुमेन्स की बात करूं तो यहाँ पे कितने हो जाएंगे, सेवन, और इन सेवन में से अब कोई भी मैं टू अगर ले लूंगा तो मैच प्ले हो जाएगा। लेकिन समझिएगा हमें सिलेक्शन चार का करना है, दो मेंस का सिलेक्शन करना है, दो वुमेन्स का, लेकिन मैच तभी प्ले हो सकता है जब एट ए टाइम दोनों का सिलेक्शन है। दैट मीन्स कि यहाँ पे क्या होगा, मल्टीप्लीकेशन होगा। यहाँ पे क्या होगा, मल्टीप्लीकेशन होगा। लेकिन देखिए मैच को दो तरीके से यहाँ पे अरेंज भी किया जा सकता है। जैसे अगर समझिएगा यहाँ पे हमने अगर M2 और M3 को यहाँ पे मैंने होल्ड किया, M2 और M3 के साथ हमने होल्ड किया, तो ये सारे वेज हैं जिसमें वो मैच को प्ले कर सकते हैं। लेकिन समझिएगा अगर M2 के साथ वाइफ सेवन है और M3 के साथ वाइफ नाइन है, ये एक टाइप है, ये एक टाइप है, ये मैच खेलने का एक टाइप है और ये एक टीम है। जैसे अगर मैं इसको बोल दूं टीम वन, ओके, इसको बोल दूं टीम वन और इसको बोल दूं टीम टू, ओके, तो इन दो लोग आपस में भी एक दूसरे से अरेंज होकर दूसरे टीम का निर्माण कर सकते हैं। दैट मीन्स कि M2 जो है W9 के साथ होके और M3 जो है W7 के साथ होके एक दूसरे टीम का निर्माण कर सकते हैं। इसका मतलब क्या होगा कि जो यहाँ पे जितने भी कॉम्बिनेशंस बन रहे हैं nine C two into seven C two, इस तरीके से वो आपस में भी इंटरचेंज करके double times double times play कर सकते हैं। यानी कि जिस तरीके से यहाँ पे एक टीम बना के एक बार मैच को खेला, इसी तरीके से आपस में रीअरेंज करके ये दूसरी टीम का निर्माण करके फिर से खेल सकते हैं। इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, टू का मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। टू का क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई। या आप ऐसे समझिए जैसे हमने यहाँ पे हस्बैंड को फिक्स किया, हस्बैंड को फिक्स किया तो वाइफ में कम हो गया, इसी तरीके से अगर मैं वुमेन्स को फिक्स कर दूंगा तो उन हस्बैंड्स को मुझे डिस्कार्ड करना पड़ेगा। जैसे अगर मैंने यहाँ पे यही केस को अगर मैं ऐसे करता for men, okay, for men की अगर हम बात करें और इसी को और करके अगर मैं करता फॉर वुमेन्स, फॉर वुमेन्स, जैसे मैंने यहाँ पे हस्बैंड को फिक्स किया तो nine C two into seven C two कर दिया और करके, या इसी को मैं ऐसे भी कर सकता था कि जब मैं पहले वुमेन्स के लिए लिखता तो नाइन सी टू इंटू कितना हो जाता हस्बैंड के लिए सेवन सी टू, क्योंकि उनके हस्बैंड्स को मैं डिस्कास कर, डिस्कार्ड कर देता। तो आप ऐसे करिए या ऐसे करिए तो टू टाइम्स क्या होगा, इसका मल्टीप्लाई करेंगे।
होप ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो इस तरीके से इसको हम कर सकते हैं। चाहे तो आप हस्बैंड को फिक्स कर दीजिए, उनके वाइफ को डिस्कार्ड कर दीजिए, या वाइफ को फिक्स कर दीजिए, उनके हस्बैंड को डिस्कार्ड कर दीजिए, क्योंकि करस्पॉन्डिंग हस्बैंड और वाइफ उस मैच का हिस्सा नहीं बन सकते हैं। यानी कि जिसको भी हम फिक्स करेंगे उसको क्या करेंगे, डिस्कार्ड करेंगे। तो इस तरीके से मैं इसको लिखूं तो ऐसा भी लिख सकता हूं कि nine C two into seven C two into multiply two. आप चाहे ऐसे समझ लीजिए वोमेन्स और मेंस को अलग-अलग फिक्स करके, या इस तरीके से समझ लीजिए कि जब भी हम मैच को प्ले करेंगे, जब भी हम मैच को प्ले करेंगे तो उसमें अलग-अलग तरीके के हम यहाँ पे दो टीम बना के उसको प्ले करा सकते हैं। ओके, उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। ओके, तो आज के नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव करते हैं जो कि काफी अच्छा होगा, एडिशन लॉ जिसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एडिशन लॉ, जो कि मल्टीप्लिकेशन से हम बाहर निकल रहे हैं। एडिशन लॉ, धीरे-धीरे लॉ को सीखते हुए अच्छे क्वेश्चंस को करने का हम प्रयास करेंगे। तो नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा समझने के आ, मामले में वो है addition law. Okay, addition law या इसी को हम लोग बोलते हैं केस मेकिंग। केस मेकिंग के केस को ही एडिशन लॉ यहाँ पे बोला जाता है। ओके, एडिशन लॉ ये नेक्स्ट लॉ है। अभी हम लोगों ने मल्टीप्लिकेशन देखा कि इफ आ, किसी भी जॉब को करने के अगर एन वेज हैं और इंडिपेंडेंट दूसरे जॉब को करने के एम वेज हैं, तो दोनों को साइमल्टेनियस करने के कितने वेज हो जाएंगे, M into N. In general मैंने बताया था कि एम एन पी यानी कि M dot N dot P यानी कि अलग-अलग इंडिपेंडेंट जॉब्स हैं, उनके करने के अलग-अलग तरीके हैं, तो उन सभी को हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। बशर्ते शर्त सिर्फ इतना होना चाहिए, कंडीशन सिर्फ इतना होना चाहिए कि वो सभी कैसे होने चाहिए, इंडिपेंडेंट होने चाहिए। ओके, तो नेक्स्ट लॉ हमारा है एडिशन लॉ। किस तरीके से केस मेकिंग में हम लोग एडिशन को यूज करते हैं या किस तरीके से केस बना के हम लोग अपने आंसर तक पहुंचते हैं। ओके, तो एक कॉन्सेप्ट से स्टार्ट करेंगे ताकि एक क्लियरिटी आ सके, जिसमें एक छोटा सा हम क्वेश्चन लेंगे जिससे क्लियर हो सकेगा कि किस तरीके से इसको प्रोसीड करेंगे। ओके, कॉन्सेप्ट ही है और इसको मैं कॉन्सेप्ट बोलता हूं और लूंगा लेकिन एक as a question. Okay, let we have, let we have four different letters, four different letters A B C D. Okay, find number of ways of, number of ways of selecting at least two letters, at least two letters. Okay, ये हमारे लिए कॉन्सेप्ट होगा, लेकिन ये है एक छोटा सा क्वेश्चन, इसी में हम समझ लेंगे कि किस तरीके से एडिशन लॉ को अप्लाई करते हैं या केस मेकिंग क्या होता है। ओके, तो देखिएगा, समझिएगा, हमारे पास चार लेटर्स हैं, जैसा कि मैं सॉल्यूशंस को लिखना स्टार्ट करता हूं, A comma B comma C और डी, ये हमारे पास चार लेटर है। इसमें ये कहा जा रहा है कि दो लेटर्स को मुझे क्या करना है, सेलेक्ट करना है। ओके, दो लेटर्स को मुझे सेलेक्ट करना है।
कम कर दो, जिसमें दो लेटर्स को मुझे सेलेक्ट करना है। अच्छा, at least two letters, at least two letters का मतलब क्या हुआ कि मिनिमम दो लेटर्स होने चाहिए। तो मिनिमम का मतलब क्या होता है कि मैं मिनिमम दो ले सकता हूं, उसके बाद तीन भी ले सकता हूं, मैक्सिमम चार लेटर भी ले सकता हूं। मिनिमम दो ले सकता हूं, उसके बाद तीन भी ले सकता हूं और चार भी ले सकता हूं। ओके, तो अच्छा, जो कंडीशन है यहाँ पे, कंडीशन कहाँ पे है, at least two letters, at least two letters, at least two letters मुझे लेना है। ओके, टू लेटर्स को मुझे क्या करना है, यहाँ पे लेना है। तो जैसे मैं अगर टू लेटर्स की बात करूं तो टू लेटर्स ले सकते हैं, ओके, और थ्री लेटर्स ले सकते हैं। ओके, इसी को मैं बनाऊंगा केस। केसेस की अगर हम बात करें तो एटलीस्ट यहाँ पे एटलीस्ट की बात कर रहा है, तो एटलीस्ट में हम कितना ले सकते हैं, एटलीस्ट में टू लेटर्स ले सकते हैं और थ्री लेटर्स भी ले सकते हैं और फोर लेटर्स भी ले सकते हैं। फोर से ज्यादा है ही नहीं। टू लेटर्स लेने का मतलब क्या हुआ कि इन सभी चार में से कोई भी दो लेटर्स को हम ले सकते हैं, कोई भी दो लेटर्स को हम ले सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि हम इन चार में से दो लेटर्स को लेने के कितने तरीके हैं, यानी कि यहाँ पे क्या करेंगे, सिलेक्शन करेंगे। इन चार में से दो लेटर्स को जितने तरह से हम सेलेक्ट करेंगे उतने नंबर ऑफ टू लेटर्स के क्या बनेंगे, चाहे वर्ड्स बनेंगे या टू लेटर्स को हम पिकअप करेंगे। ओके, तो यानी कि चार में से हम दो लेटर्स को क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। और या हम ऐसा भी कर सकते हैं, कंडीशन हमारा एक है कि एटलीस्ट टू होना चाहिए। एटलीस्ट का मतलब क्या होता है कि मिनिमम, एटलीस्ट का मतलब क्या होता है मिनिमम, इसका मतलब एटमोस्ट हम जितना है उतना ले सकते हैं। एटमोस्ट यहाँ पे कितना है फोर, एटमोस्ट यहाँ पे कितना है फोर, यानी कि फोर के फोर को भी हम क्या कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं। तो एटलीस्ट यहाँ पे कितना है टू, यानी कि फोर सी टू, चार में से दो को सिलेक्ट करेंगे या तीन को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, इन चार में से तीन को भी सिलेक्ट कर लेंगे और चार में से चार को भी सिलेक्ट करेंगे, यानी कि फोर सी फोर। आप समझिएगा हमारे क्वेश्चन का जो आंसर का पोर्शन होता है, जो भी हमारे क्वेश्चन के आंसर का हिस्सा होगा वो सभी हिस्सा होगा। जैसे यहाँ पे कंडीशन डाला है एटलीस्ट के लिए, तो एटलीस्ट मैंने ले लिया, तो उसके बाद एट मोस्ट तक जितना हम जा सकते हैं उतना हमारा आंसर का हिस्सा होगा, क्योंकि उन्होंने कहा है कि मिनिमम दो लेटर लेना है तो मैक्सिमम मैं चार ले सकता हूं। तो ये हमारे क्वेश्चन का आंसर का क्या होगा, हिस्सा होगा। और और का मतलब क्या होता है, आंसर। जैसे अगर कहीं पे मुझे जाना है डेस्टिनेशन पे, जैसे ए टू बी मुझे जाना है, तो ये एक रास्ता हुआ, ये एक दूसरा रास्ता हुआ, ये एक तीसरा रास्ता हुआ। अब इसी को मैं दूसरे तरीके से मैं कह सकता हूं कि मैं या तो इधर इससे चला जाऊँ, या तो इससे चला जाऊँ, या तो इससे चला जाऊँ। अगर यहाँ पे पूछा जाए कि total number of ways from A to B, A से बी तक पहुँचने के कितने टोटल नंबर ऑफ रास्ते हैं, तो हम सभी रास्तों को क्या करते हैं, ऐड करते हैं। इसका मतलब मैंने क्या कहा, या मैं इससे चला जाऊँ, या मैं इससे चला जाऊँ, या मैं इस रास्ते से चला जाऊँ, तो सभी जो और के केसेस होते हैं उनमें क्या करेंगे, एडिशन करेंगे, क्योंकि वो हमारे क्या होते हैं, आंसर का हिस्सा होता है, वो हमारे आंसर का हिस्सा होता है और आंसर का हिस्से को हम क्या करेंगे, अपने आंसर में शामिल करते हैं। तो इसलिए यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वेज की बात करें, टोटल नंबर ऑफ वेज की अगर हम बात करें तो four C two at least two selection, four C three at least three, okay, four C four at most जितना है उतना को मैंने कवर किया। तो इस तरीके से हम यहाँ पे क्या करेंगे, दो लेटर्स को पिकअप करेंगे, एटलीस्ट कंडीशन जो है हम कंडीशंस को फुलफिल करेंगे, उसके बाद जो भी रहेगा उसको हम पूरा कर लेंगे। तो यहाँ पे at least two letter pickup करने की बात हो रही है, तो एटमोस्ट हम फोर लेटर को पिकअप कर ही सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा four C two plus four C three plus four C four, that means कि from here we can say that कि four factorial upon two factorial into two factorial plus four factorial upon three factorial into one factorial plus four C four. अभी आ, पिछले क्लास में मैंने नोट्स में चिपका भी दिया था कि एन सी एन की वैल्यू कितनी होती है, एन, एन सी एन की वैल्यू कितनी होती है, वन। तो फोर सी फोर की वैल्यू डायरेक्ट हम यहाँ पे पिकअप करेंगे कितना, वन। ओके, तो four into three into two factorial upon क्या लिखेंगे, two plus four into three factorial upon क्या लिखेंगे, वन फैक्टोरियल प्लस का कितना लिखेंगे, वन। ओके, इसको फर्दर अगर हम सिंप्लीफाई करें, ट्वेल्व अपॉन टू प्लस यहाँ पे कितना आएगा, फोर प्लस का वन। दैट मीन्स कि from here we can say that कि सिक्स प्लस फाइव प्लस वन, छः पाँच ग्यारह एक कितना आ जाएगा, बारह। कुछ मिस्टेक हो रहा है क्या, छः चार दस, ओके ये फोर है, छः चार दस एक ग्यारह, ओके। तो यहाँ पे नंबर ऑफ वेज की अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा, इलेवन। तो जो यहाँ पे सीखने वाली बात थी, जहाँ पे कंडीशन होता है, कंडीशन जहाँ पे होता है वहाँ पे हम रुकेंगे। जैसे कह रहा है कि at least two letter pickup करना है, तो इन चार में से मैं दो लेटर को पिकअप भी कर सकता हूँ, तीन को भी कर सकता हूँ, चार को भी कर सकता हूँ, क्योंकि कंडीशन यहाँ पे किस पे है, टू लेटर्स पे है। कंडीशन यहाँ पे किस पे है, टू लेटर्स पे पिकअप करने पे है, ना कि थ्री पे ना ते फोर पे। उसका जो मिनिमम क्राइटेरिया है वो फुलफिल होना चाहिए, तो मिनिमम कितना है, टू लेटर्स को यहाँ पे पिकअप करना है। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पे और के केसेस को, या हम ये कहें कि और के केसेस जितने होते हैं वो एडिशन के होते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि ए टू बी जाने के, ए से बी जाने के जितने भी रास्ते हैं, जितने भी रास्ते हैं, उन सभी को हम क्या कर रहे हैं, उन सभी को हम ऐड ऑन कर रहे हैं, क्योंकि जो भी हमारे काम के केस होते हैं, जो भी हमारे काम के केस होते हैं उनको हम ऐड करते हैं और वो हमारे आंसर के क्या होता है, हिस्सा होता है, वो हमारे आंसर का क्या होता है, हिस्सा होता है। तो कुछ क्वेश्चंस करेंगे तो इससे क्लियरिटी आ जाएगी। ओके, राइट ऑन क्वेश्चन।
Out of ten man, out of ten man and six womens, out of ten man and six womens, a committee of a committee of five persons is to be formed, is to be formed taking at least three men. Okay, अगर क्वेश्चंस को हम देखें तो पिछले क्लास में इस तरीके से क्वेश्चंस ढेर सारे किए गए हैं, लेकिन यहाँ पे अब case making के थ्रू यहाँ पे करना है। ओके, टोटल की अगर हम बात करें तो टोटल हमारे पास टेन मैन एंड सिक्स वुमेन्स है। Okay, ten man and six women है। एक कमेटी का मुझे निर्माण करना है, एक कमेटी मुझे फॉर्म करना है फाइव पर्सन्स की। Okay, required five person, five persons को मुझे लेके एक कमेटी बनाना है। ओके, फाइव पर्सन्स को लेके एक मुझे कमेटी बनाना है जिसमें एटलीस्ट थ्री मैन हो। अब समझिएगा, एटलीस्ट थ्री मैन हो यानी जिस पे मुझे कंडीशन दिया होता है उसी को हम टारगेट करते हैं, जिस पे मुझे कंडीशन दिया होता है हम उसी को टारगेट करते हैं, क्योंकि कंडीशनल पार्ट को अगर हम फुलफिल कर देंगे बाकी कुछ भी लेंगे हमारा वो आंसर क्या रहेगा, क्लियर रहेगा। ओके, कंडीशनल पार्ट को मुझे फुलफिल करना होता है। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि दस मेन है और एटलीस्ट थ्री मेन लेना है। एटलीस्ट अगर मैं केसेस की बात करूं, यहाँ पे अगर मैं केस बनाऊं, केसेस की बात करूं, मिनिमम थ्री मेन, ओके, तो मैं क्या कर ले रहा हूं, थ्री मेन ले ले रहा हूं, पांच की कमेटी मुझे बनाना है। इसके साथ अगर टू वुमेन ले लेंगे तो हमारा काम हो जाएगा। ओके, एक केस ये, और, और समझिएगा, और अगर मैं थ्री के बाद मिनिमम थ्री है तो मैं उसके आगे मैं फोर मेन भी ले सकता हूं। फोर मेन लेके एक वुमेन ले लो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वुमेन्स पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। सारे रिस्ट्रिक्शंस किस पे है, मेंस पे है, कि यानी कि मिनिमम जो है फोर थ्री मेन होना चाहिए। इसी तरीके से मेन की टोटल संख्या कितनी है, टेन है। तो अगर पांच लोगों का यहाँ पे अगर मैं टोटल की बात करूं फाइव हो गए, यहाँ पे भी टोटल की बात करें फाइव हो गए। ओके, इसी तरीके से फोर की जगह अगर मैं फाइव मेन ले लूं, ओके फाइव मेन ले लूं और जीरो वेमेन ले लूं, कोई दिक्कत नहीं। क्यों नहीं दिक्कत? क्योंकि वुमेन्स पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, वुमेन्स कितनी भी हो सकती हैं। यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन किस पे है, मेंस पे है। तो मेंस को मैंने क्या किया, एक बार थ्री ले लिया मिनिमम, एक बार फोर ले लिया, एक बार फाइव ले लिया, मैक्स टू मैक्स ये मैं यहाँ पे टेन जा सकता हूँ, लेकिन मुझे यहाँ पे रिक्वायरमेंट सिर्फ पांच पर्सन की है। तो यहाँ पे फाइव प्लस जीरो की अगर हम बात करें फिर भी ये क्या हो गया फाइव। ये हमारे केसेस है। आप समझिएगा इसको लिखेंगे कैसे। आंसर की अगर हम बात करें, टोटल नंबर ऑफ वेज की बात करें, टोटल नंबर ऑफ वेज की अगर हम बात करें, अब देखिए पहले समझिएगा, ये जितने भी और के केस होते हैं, और के केस में हम क्या करते हैं, एडिशन करते हैं। और के केस में हम क्या करते हैं, एडिशन करते हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये भी हमारे आंसर का हिस्सा है, ये भी हमारे आंसर का हिस्सा है और ये भी हमारे आंसर का हिस्सा है। सारे आंसर के पोर्शंस को अगर हम ऐड कर देंगे, जितने भी आंसर के पोर्शंस हैं अगर उन सभी को हम ऐड कर देंगे, हमें टोटल आंसर मिल जाएगा, फाइनल आंसर मिल जाएगा। अब समझिएगा, टोटल टेन मैन है, टेन में से तीन मैन को हम क्या कर रहे हैं, सेलेक्ट कर रहे हैं। इसका मतलब क्या लिखेंगे, टेन सी थ्री। ओके, इसी तरीके से टोटल वुमेन्स की बात करें तो सिक्स वुमेन्स है, सिक्स में से दो वुमेन को हम सेलेक्ट कर ले रहे हैं, सिक्स में से दो वुमेन को हम सेलेक्ट कर रहे हैं। टोटल कितने हुए, फाइव हुए। लेकिन कोई भी कमेटी का निर्माण कब होगा, कोई भी कमेटी का फॉर्मेशन तब होगा जब दोनों एट ए टाइम होगा। दोनों एट ए टाइम होने के लिए वुमेन्स का सिलेक्शन मेंस के सिलेक्शन से क्या है, इंडिपेंडेंट है, इसलिए यहाँ पे क्या होगा, मल्टीप्लाई। ये एक आंसर है, ये एक क्या है, आंसर है, ये एक आंसर है। लेकिन अगर दूसरी हम बात करें, दूसरा हम बात करें तो टेन में से जब हमने फोर वुमेन्स को सेलेक्ट, फोर मैन को सेलेक्ट किया, उसके बाद सिक्स में से जब हमने वन वुमेन्स को सेलेक्ट किया, सिक्स में से ये वाला केस देखिए, केस नंबर टू, अगर मैं केसेस की बात करूं तो यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे लिख दूं केस नंबर वन, ओके, मैं इसको लिख रहा हूं case number one, this is the case number two, okay, and this is the case number three, okay. Case number two की अगर हम बात करें, केस नंबर टू की अगर हम बात करें तो केस टू में फोर मैन और वन वुमेन है, तो हम क्या करेंगे, एट ए टाइम इसको सिलेक्ट कर रहे हैं तभी कमेटी बनेगी, इसलिए मल्टीप्लाई कर रहे हैं। लेकिन ये क्वेश्चन का आंसर का हिस्सा है, इसलिए इसको क्या करेंगे, ऐड करेंगे। या अपने दिमाग में ये रख लीजिए कि और के केस को हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं। इसी तरीके से केस थ्री में देखिए कि टेन मैन में से हम पांच को क्या कर रहे हैं, पांच मैन को सिलेक्ट कर ले रहे हैं, एट ए टाइम करना है, इसलिए सिक्स वुमेन में से जीरो वुमेन को हम सेलेक्ट करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, केस नंबर थ्री हो जाएगा। और ये भी आंसर का हमारा क्या है, हिस्सा है। Five plus zero five person को ले लिया, यानी टोटल नंबर ऑफ वेज की अगर हम बात करें तो इन सभी को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ऐड यहाँ पे इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये सभी और के केसेस हैं, और के केसेस को हम ऐड करते हैं क्योंकि और के केसेस हमारे आंसर के क्या हैं, हिस्सा हैं, और जितने भी आंसर के पार्ट होते हैं उन सभी को हम क्या करेंगे, ऐड ऑन करेंगे। जहां पे कंडीशंस होता है केवल उन कंडीशंस को हम ध्यान में रखेंगे, उसके बाद उसको सिंप्लीफाई, उसको तुरंत क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे। ओके, इसी का एक सेकंड पोर्शन है, इसी का एक सेकंड पोर्शन है, उसको करते हैं, देखते हैं कि थोड़ा सा अच्छा है।
ओके, इसके सेकंड पोर्शन को देखते हैं। फॉर सेम क्वेश्चन, मैं लिख दे रहा हूं, for same question find number of committee, find number of committee if two particular, if two particular men refuse, men refuse to work, refuse to work together, together in the same committee. Okay, अब यहाँ पे जितनी भी छोटी-छोटी चीज हम पढ़े हुए हैं उन सभी का यहाँ पे कनेक्शन है। ओके, क्या कह रहा है, पिछली क्लास से रिलेट करेंगे। एक कमेटी में मुझे सिलेक्शन पाँच का ही करना है, सिलेक्शन पाँच का ही करना है। टोटल यहाँ पे अगर मैं फिर से यहाँ पे फ्रेश तरीके से लिख दूँ कि total ten man and six women required, अगर मैं रिक्वायर्ड की बात करूँ तो five person, okay, five person required. Condition यहाँ पे ये है कि दो आदमी ऐसे हैं जो कमेटी में एक साथ रहने पे काम नहीं कर सकते, एक दूसरे को रिफ्यूज कर रहे हैं, यानी कि वो दोनों एक दूसरे एक साथ नहीं रह सकते। इसका मतलब अगर मैं केसेस की बात करूँ, मैं डायरेक्ट लिखता हूँ, यहीं पे क्लियर हो जाएगा। टोटल नंबर ऑफ वेज की अगर बात करें, टोटल नंबर ऑफ वेज की अगर हम बात करें यहाँ पे, देखिए अब अगर मैं टोटल ले लूँ, ओके समझिएगा, टोटल केस मैं ले लूँ, यानी कि दस मैन में से मिनिमम तीन को सेलेक्ट करना है, ओके मिनिमम तीन को सेलेक्ट करना ही है, मैं तीन को सेलेक्ट कर ले रहा हूं, ये तो टोटल बेस हो गया, लेकिन उसमें वो दोनों लोग भी आ गए होंगे जो एक दूसरे के साथ उस कमेटी में रहने से क्या कर रहे हैं, रिफ्यूज कर रहे हैं। इसका मतलब हम क्या करेंगे, उन दोनों को अगर उस कमेटी में हम रख दें तो वही रॉन्ग केस होगा, वही क्या होगा, रॉन्ग केस होगा। हमें रॉन्ग केस को क्या करना रहता है, एलिमिनेट करना रहता है। तो मैं क्या करूंगा, जो केस है पिछला वही रहेगा, जो केस पिछला है वही रहेगा। इसका मतलब मैं क्या कर ले रहा हूं कि ten C, ten C three, मैंने इसमें सारे केसेस आ गए, लेकिन रॉन्ग केस क्या होगा, मेंस की मैं बात कर रहा हूं, मेंस, मेंस की मैं बात कर रहा हूं, ये टोटल केस है, इसमें दस में से तीन आदमी को मिनिमम मैंने सेलेक्ट कर लिया, लेकिन रॉन्ग केस क्या होगा, जिसमें वो दोनों जो रिफ्यूज कर रहे हैं कमेटी में रहने से, एक साथ रहने से, उन दोनों को मैं रख दूं। तो मैंने क्या किया, इस दस में से उनको डायरेक्ट रख दिया, तो बचे कितने, आठ। दस में से दो को मैंने डायरेक्ट रख दिया तो बचे कितने, आठ, और सिलेक्शन मुझे तीन का करना है, दो हो चुके हैं तो एक और बचा, एक और बचा। ओके, ये मेंस के लिए है, ये मेंस के लिए है। अभी ये प्योर बचा जो रिफ्यूज कर रहे हैं, लेकिन वुमेन्स पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो हम क्या करेंगे, six C two, six C two. Okay, तीन मैन को मैंने सेलेक्ट किया, तीन मैन को मैंने सेलेक्ट किया, वो दोनों को लोग को निकाल दिया जो एक साथ रहने से क्या कर रहे हैं, दिक्कत क्रिएट कर रहे हैं, कमेटी का निर्माण नहीं हो पा रहा है। ये एक हमारा आंसर का हिस्सा है। इसी तरीके से हम क्या करेंगे, और का केस लेंगे। अगला अगर हम लोग देखें कि अगर टेन में से फोर पीपल को जब हम सेलेक्ट करते हैं, लेकिन वही दो लोग जो पार्टी में रहने से, जो कमेटी में रहने से इसका निर्माण नहीं कर सकते हैं, तो दो को मैं डायरेक्ट सेलेक्ट कर लिया तो बचे कितने, आठ। उस आठ में से दो मैंने ले लिया है, कितने को लेना है, सिर्फ दो को और लेना है, क्योंकि टोटल मैं यहाँ पे चार ले रहा हूं तो दो को और लेना है। ये मेंस के लिए हो जाएगा, किसके लिए हो जाएगा, मेंस के लिए। और वुमेन्स पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो वुमेन्स के केस में हम कितना ले लेंगे, सिक्स सी वन ले लेंगे, क्योंकि चार को यहाँ पे सेलेक्ट किया है तो कितने को लेना होगा, वन को लेना होगा, तभी जाके पांच बनेगा। ये किसके लिए हो जाएगा, ये हो जाएगा वुमेन्स के लिए। किसके लिए हो जाएगा, वुमेन्स के लिए। यहाँ पे ये वुमेन्स का है, ये किसके लिए, वुमेन्स के लिए। इसी तरीके से और की अगर हम बात करें, अगला केस अगर हम देखें, अगर मेंस की बात करें तो टेन सी फाइव, मैंने पांचों पीपल को ले लिया, पांचों को ले लिया, लेकिन उस पांच में अगर दो वो भी रहे होंगे जो पार्टी में, जो कमेटी में रहने से रिफ्यूज कर रहे हैं, तो यानी कि दो को मैंने डायरेक्ट ले लिया, दो को डायरेक्ट ले लिया, ओके, तो एट बचे और उस एट में से मुझे पांच चूज करना है, तो कितना को और लेना है, तीन को लेना है, दो को मैंने डायरेक्ट लिया है। ये मेंस के लिए होगा, किसके लिए होगा, मेंस के लिए होगा। और वुमेन्स पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, वुमेन्स पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो हम क्या करेंगे, सिक्स सी क्या कर देंगे यहाँ पे, सिक्स सी जीरो कर देंगे। तो ये हमारा किसका केस हो जाएगा, वुमेन्स का केस हो जाएगा। तो इस लाइन को लिखना इंपॉर्टेंट है, इस लाइन को लिखना इंपॉर्टेंट है। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आंसर मिल जाएगा। ओके, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आंसर मिल जाएगा। ओके, तो ये बच्चों का काम है, आप कोई भी कर सकता है, बहुत ही आसान है अब। ओके ओके, यहाँ पे टेन सी थ्री और यहाँ पे एट सी वन। ओके, ये मेंस का केस है और यहाँ पे वुमेन्स पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, six C two. Okay fine, आगे बढ़ते हैं। तो उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से इसको प्रोसीड करना है। ओके, अगर मैं क्वेश्चंस के दायरा को बढ़ाऊं, क्वेश्चंस के दायरा को बढ़ाऊं, थोड़ा सा आगे अगर हम लोग चलें, थोड़ा सा आगे अगर हम लोग लेके चलें, तो कुछ वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस करते हैं ताकि ये केस मेकिंग का कॉन्सेप्ट समझ में आ सके। Okay, write down a question. There are ten science and seven art subjects. There are ten science and seven art subjects. Find Number of ways of, number of ways of selecting, number of ways of selecting total six subjects, six subjects such that, such that science subject, science subject are in majority, are in majority. Okay, science subject कैसा होना चाहिए मेजॉरिटी में, समझते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। यहाँ पे 10 साइंस के सब्जेक्ट हैं। ओके, टोटल की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, टोटल यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो 10 साइंस के सब्जेक्ट हैं, ओके, प्लस 7 आर्ट के सब्जेक्ट हैं, 7 आर्ट्स के क्या हैं, सब्जेक्ट्स हैं। ओके, हमें सिलेक्शन लेना है 6 विषय का। ओके, 6 सब्जेक्ट का यहाँ पे सिलेक्शन लेना है जिसमें साइंस जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, मेजॉरिटी में होना चाहिए। साइंस क्या होना चाहिए, मेजॉरिटी में होना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं केस को यहाँ पे लिखूं, केसेस को अगर मैं लिखूं, यहाँ पे लिखने का थोड़ा सा प्रयास करें, तो अगर मैं 6 साइंस ले लूं प्लस 0 आर्ट तो भी 6 विषय हो गया। ओके, और अगर मैं 5 साइंस ले लूं और एक आर्ट का विषय ले लूं तो भी साइंस मेजॉरिटी में है आर्ट से, और टोटल 6 हो रहे हैं। और अगर मैं 4 साइंस ले लूं और 2 यहां पे आर्ट्स ले लूं तो भी यहां पे साइंस किस पे है, मेजोरिटी में है। और अगर मैं 3 साइंस ले लूं और 3 आर्ट, यहां पे देखिए अब साइंस और आर्ट क्या हो गया, इक्वल हो गया। हमें साइंस सब्जेक्ट को कैसा रखना है, मेजॉरिटी में रखना है, यानी ये केस हमारे काम का केस नहीं होगा, ये हमारे काम का केस है, ये हमारे काम का केस है, ये हमारे काम का केस है। तो जितने काम के केस होते हैं वो हमारे आंसर का हिस्सा होता है, जो काम का केस नहीं होता है वो हमारे क्वेश्चंस का आंसर का हिस्सा नहीं होता है। इसका मतलब ये हुआ कि टोटल नंबर ऑफ वेज की अगर हम बात करें, टोटल नंबर ऑफ वेज की अगर हम बात करें तो टोटल 10 में से हम क्या कर रहे हैं, 6 साइंस के सब्जेक्ट को क्या कर रहे हैं, सेलेक्ट कर रहे हैं। इसी तरीके से 7 आर्ट में से हम 0 आर्ट को सेलेक्ट कर रहे हैं, लेकिन एट ए टाइम करना है, एट ए टाइम करेंगे। एट ए टाइम करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई। दूसरी चीज, साइंस का आर्ट से कोई कनेक्शन नहीं होता है, साइंस और art both are independent to each other. Okay, तो यहाँ पे ये एक केस हो जाएगा। इसी तरीके से और है तो हम क्या करेंगे, प्लस हम क्या करेंगे, 10 में से 5 साइंस को सेलेक्ट कर लेंगे, एट ए टाइम करना है, सेवन में से आठ को सिलेक्ट करेंगे, टोटल कितने हो जाएंगे? सिक्स। टोटल कितने सब्जेक्ट हो जाएंगे? सिक्स। और ये भी हमारे काम का केस होगा। इसी तरीके से हम क्या करेंगे, टेन में से टेन में से चार साइंस को सेलेक्ट करेंगे और सेवन में से टू आर्ट को सेलेक्ट करेंगे, टोटल सिक्स सब्जेक्ट हो जाएंगे। और यहाँ पे हम देख पा रहे हैं साइंस सब्जेक्ट कैसा है, मेजॉरिटी में है, साइंस यहाँ पे मेजॉरिटी में है, यानी जो कंडीशन मुझे दिया गया है वो कंडीशन भी फुलफिल हो रहा है, वो कंडीशन भी फुलफिल हो रहा है, total number of six subject भी हो रहे हैं। और साइंस को मैंने मेजॉरिटी में रखा, three science plus three art के केस को मैंने यहाँ पे डिस्कार्ड कर दिया था। क्यों डिस्कार्ड किया? क्योंकि ये हमारे आंसर का हिस्सा नहीं बन पाएगा। जैसा कि कंडीशंस पहले ही बता दिया गया है कि तीन साइंस और तीन आर्ट, यानी कि ये तो इक्वल हो गया। साइंस सब्जेक्ट को मुझे किस में रखना है? मेजॉरिटी में रखना है। मेजॉरिटी में रखना है तो उसको हम क्या करेंगे, उसको नहीं ले सकते हैं। थ्री साइंस और थ्री आर्ट के सब्जेक्ट, ये सिक्स सब्जेक्ट तो बन रहे हैं, लेकिन ये इक्वल सब्जेक्ट बन रहे हैं। कैसे सब्जेक्ट बन रहे हैं? इक्वल सब्जेक्ट। हमें इक्वल नहीं रखना है। साइंस पोर्शन को क्या रखना है? मेजोरिटी में रखना है। तो उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। तो इसके सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे आंसर तक पहुंच जाएंगे। ये लाइन लिखना इंपॉर्टेंट है, केस बनाना यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, आंसर तो बच्चों का खेल है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Write down next question. There are there are six batsmen, five bowlers, five bowlers and three wicket keeper, three wicket keepers. Okay, find number of ways of selecting, find number of ways of selecting, number of ways of selecting a team, a team of 11 players, a team of 11 players taking, taking at least five batsmen, five batsmen and at least, and at least four bowlers. Okay, समझिएगा, यहाँ पे एक टीम का निर्माण करना है मुझे, एक टीम को बनाना है यहाँ पे जिसमें सिक्स बैट्समैन हैं, फाइव बॉलर हैं, थ्री विकेट कीपर है। इन लोगों को मिला के मुझे एक इलेवन प्लेयर्स की टीम का निर्माण करना है। कुछ कंडीशंस हैं, उन कंडीशंस को यहाँ पे ध्यान में रखना है। जैसे कंडीशंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो कंडीशंस दी गई हैं वो कंडीशन कुछ इस तरीके से है।
कि यहाँ पे फाइव बैट्समैन होने चाहिए। कभी भी हमारा ध्यान हमेशा क्वेश्चंस के कंडीशन पे होना चाहिए। हम कंडीशंस को फुलफिल कर दें, उसके बाद चाहे जो करें। ओके, इलेवन प्लेयर्स को मेंटेन करना है। ओके, इलेवन प्लेयर्स को मेंटेन करना है, एटलीस्ट फाइव बैट्समैन होना चाहिए और फोर बॉलर होने चाहिए। इस इन तीनों कंडीशंस को अगर हम मेंटेन कर दें हम आंसर तक पहुंच सकते हैं। इसीलिए इन पोर्शंस को केस मेकिंग का सवाल कहा जाता है। केस मेकिंग का पोर्शन इनको इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इनमें हम केसेस को बनाते हैं, इनमें हम केसेस को बनाते हैं, उसके अकॉर्डिंग आंसर लिखने का क्या करते हैं, प्रयास करते हैं। तो आइए केस बनाने का प्रयास करते हैं कि टोटल अगर मैं यहाँ पे लिख लूं, टोटल टोटल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सिक्स बैट्समैन है, ओके, सिक्स बैट्समैन है, फाइव बॉलर है, ओके, एंड थ्री विकेट कीपर है। मैं इस तरीके से लिख ले रहा हूं, बैट लिख दूंगा बैट्समैन। हमें रिक्वायरमेंट है, रिक्वायर्ड की अगर हम बात करें, रिक्वायर्ड इलेवन प्लेयर्स, ओके, इलेवन प्लेयर्स बना लेके मुझे क्या बनाना है, एक टीम बनाना है, एक टीम बनाना है। इस तरीके से कितने टीम का यहाँ पे निर्माण कर सकते हैं, ये यहाँ पे समझने का हम क्या कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं। ओके, तो हम क्या करेंगे, केसेस को बनाएंगे। क्या बनाएंगे, केसेस। केसेस को अगर हम लिखें केस वन, ओके, केस वन की अगर हम बात करें तो जो कंडीशन है बस उस पर हम नजर रखेंगे। फाइव बैट्समैन, तो मैंने क्या किया, फाइव बैट्समैन कर दिया। ओके, उसके बाद फोर बॉलर रखना है तो मिनिमम फोर बॉलर को भी मैंने रख दिया। तो अभी पांच चार कितने हुए, नौ हुए, और दो विकेट कीपर को मैंने ले लिया, कोई दिक्कत नहीं। एक केस ये हो गया। इसी तरीके से अगर मैं दूसरे केस की बात करूं, केस नंबर टू, अगर मिनिमम फाइव बैट्समैन की रिक्वायरमेंट है तो मैं सिक्स बैट्समैन भी ले सकता हूं, मिनिमम फाइव है तो सिक्स ले सकता हूं। बॉलर मिनिमम कितने हैं, फोर हैं, तो मैं फाइव भी ले सकता हूं। बॉलर मिनिमम कितने हैं, फोर हैं, तो मैं फाइव बॉलर ले लिया, तो छः पाँच ग्यारह हो गया, तो जीरो विकेट कीपर लेना पड़ेगा क्योंकि छः पाँच ग्यारह प्लेयर यहाँ पे हो गए। ओके, इसी तरीके से केस नंबर थ्री की अगर हम बात करें, केस थ्री में अगर मैं फाइव बैट्समैन ले लिया, ओके, फाइव बैट्समैन और फाइव बॉलर भी ले लिया, कोई दिक्कत नहीं। फाइव बैट्समैन मिनिमम फाइव लेना है और बॉलर को मिनिमम फोर लेना है तो फाइव ले सकते हैं। इस तरीके से एक विकेट कीपर भी ले सकते हैं। इसी तरीके से अगर मैं केस फोर की बात करूं, केस नंबर फोर की यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसमें हम ये ले सकते हैं सिक्स बैट्समैन, सिक्स बैट्समैन ले लिए और मिनिमम फोर बॉलर की रिक्वायरमेंट है तो मैं फोर बॉलर ले लिया और अगर एक विकेट कीपर ले लिया, छह चार दस एक ग्यारह, टोटल इलेवन प्लेयर्स इसमें भी हो रहे हैं, इलेवन प्लेयर्स इसमें भी हो रहे हैं। यानी केसेस की बात करें इलेवन इसमें भी हैं, इलेवन इसमें भी हैं, टोटल की अगर हम बात करें इलेवन इसमें भी हैं और केस जितने भी हैं वो सारे हमारे आंसर का हिस्सा हैं। यानी case number one, case number two, case number three, ये सभी आंसर का हिस्सा हैं और अगर आंसर का हिस्सा है तो इसे मुझे क्या करना पड़ेगा, ऐड ऑन करना पड़ेगा। सभी को ऐड करके ही हम फाइनल आंसर को लिख सकते हैं।
केसेस हमें ये बताते हैं कि ऐसा हो सकता है, ये पॉसिबिलिटीज हैं, ये पॉसिबिलिटीज हैं। केसेस हमें ये बताते हैं कि ये एक पॉसिबल आंसर हो सकता है, ये एक दूसरा पॉसिबल आंसर हो सकता है, ये एक तीसरा पॉसिबल आंसर हो सकता है, ये एक चौथा पॉसिबल आंसर हो सकता है। सभी पॉसिबल आंसर्स को हम क्या करते हैं, एड ऑन कर लेंगे तो हमें फाइनल आंसर मिल जाएगा। इसका मतलब अब इन्हीं केसेस से हम क्या करेंगे, सिलेक्शन कर लेंगे, टोटल नंबर ऑफ वेज हमें निकल आएँगे। तो यहाँ पे लिखेंगे टोटल नंबर ऑफ वेज की अगर हम बात करें, टोटल नंबर ऑफ वेज में यहाँ पे देखिए टोटल की अगर हम बात करें तो हमारे पास यहाँ पे हमने जो देखा अभी, जो अभी देखा टोटल हमारे पास सिक्स बैट्समैन है, फाइव बॉलर, थ्री विकेट कीपर। तो हम पहले केस की बात करें तो सिक्स में से सिक्स बैट्समैन को हम क्या कर रहे हैं, सिक्स में से हम यहाँ पे फाइव बैट्समैन को सेलेक्ट किए तो सिक्स ही क्या हो जाएगा, फाइव। इसी तरीके से फोर बॉलर को हमने सेलेक्ट किया कितने में से, फाइव में से, तो हम क्या लिखेंगे, फाइव सी फोर। इसी तरीके से अगर हम बात करें विकेट कीपर की, टोटल विकेट कीपर यहाँ पे कितने हैं, तीन, तीन में से दो को मैंने सेलेक्ट किया तो हम क्या करेंगे, थ्री सी टू। लेकिन अब समझिएगा, अब एट ए टाइम इलेवन प्लेयर होने के लिए एट ए टाइम इन्हें लेना पड़ेगा। किसी भी टीम का निर्माण करने के लिए एक टीम होगा, किसी भी टीम को बनाने के लिए, किसी भी टीम को बिल्डअप करने के लिए एट ए टाइम मुझे बैट्समैन को भी लेना पड़ेगा, बॉलर के भी लेना पड़ेगा और विकेट कीपर को भी लेना पड़ेगा, तब जाके एक टीम का निर्माण होगा। तो इसलिए एट ए टाइम करने के लिए हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। ये एक केस है, एक टीम ऐसा बन सकता है। अगला अगर हम बात करें और, और की बात करें, ऐसा भी हो सकता है और ऐसा भी हो सकता है अगला टीम, और ऐसा भी हो सकता है अगला टीम, और ऐसा भी हो सकता है अगला टीम। इसका मतलब हम अगले केस को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो अब मैं लिखता हूं डायरेक्ट, क्या लिखेंगे, सिक्स सी सिक्स। मैंने सिक्स को, सिक्स बैट्समैन को सिलेक्ट किया, फाइव बॉलर यानी कि फाइव सी कितना लिखेंगे, five into zero wicket keeper, क्या लिखेंगे, थ्री सी जीरो, क्या लिखेंगे, थ्री सी जीरो। ये हमारा क्या हो जाएगा, अगला टीम इस तरीके से इलेवन प्लेयर की बना सकते हैं। और करके लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, प्लस सिक्स में से किसको सेलेक्ट किया, सिक्स में से फाइव बैट्समैन को। अगर मैं केस थ्री की बात करूं, फाइव बैट्समैन, तो क्या लिखेंगे, six C five into six C five into into bowler के केस में फाइव सी बाई फाइव, यानी कि पांच बॉलर में से हमने पांचों बॉलर को सेलेक्ट कर लिया। इसी तरीके से विकेट कीपर में मैंने क्या किया, तीन में से एक विकेट कीपर को सेलेक्ट कर लिया, तो क्या लिखेंगे, थ्री सी वन। ओके, ये अगला टीम हो जाएगा, ये अगला टीम हो जाएगा, ये अगला केस हो जाएगा। प्लस लास्ट केस की अगर हम बात करें तो हम छह में से छह को सेलेक्ट कर लिए, छह में से छह को ही सेलेक्ट कर लिए और पाँच बॉलर हैं, पाँच में से चार को सेलेक्ट कर लिए, इसी तरीके से तीन विकेट कीपर है, तीन में से एक को हमने सेलेक्ट कर लिया। इन सभी आंसर्स को हम क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, और ऐड करने पे ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर। सभी को हम सॉल्व करके ऐड ऑन कर देंगे तो हम फाइनल आंसर तक यहाँ पे क्या हो जाएँगे, पहुँच जाएँगे। ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ओके, उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, इसी तरीके से हम केस मेकिंग का यहाँ पे लेके चलते हैं कॉन्सेप्ट। केस मेकिंग के कॉन्सेप्ट को इसी तरीके से हम लेके चलते हैं। ओके, आगे बढ़ें एक अच्छे क्वेश्चंस की तरफ, तो कुछ ऐसा हम ले सकते हैं। Okay, there are five different pen, five different pens and four different pencil and four different pencils, five different pen and four different pencils and four different books and four different books. Find number of ways of selecting, number of ways of selecting any number of article, any number of articles taking, taking at least two pen and at most two books. अब देखिए ऐसे क्वेश्चंस खतरनाक होते हैं, ऐसे क्वेश्चंस अच्छे होते हैं, इसमें केस मेकिंग में आप फंस जाएँगे। तो ऐसे क्वेश्चंस को कैसे किया जाता है वो मैं यहाँ पे दिखाऊँगा। पाँच पेन है, मैं यहाँ पे अगर टोटल की बात करूँ तो मैं टोटल एक बार लिख ले रहा हूँ। टोटल फाइव पेन, फाइव पेन है, four pencil, four book, okay, four pencil and four book, okay. यहाँ पे ये कह रहा है कि एटलीस्ट टू पेन लेना है, एटलीस्ट टू पेन लेना है, दो pen, at most at least two pen and at most two book, okay. और एनी नंबर ऑफ पेंसिल मुझे लेना है, any number of pencil, any number of pencil, okay, at least two pen at most two book, okay, ये हमारा रिक्वायर्ड है। अब समझिए, अगर यहाँ पे इस सवाल को हम केस मेकिंग से करेंगे तो देखिए केस मेकिंग कैसे कैसे हो सकता है। दो pen, okay, zero book, zero pencil, एक केस ये हो गया। तीन पेन, एक बुक, उसके बाद एक पेन ले सकते हैं, जीरो बुक ले सकते हैं, ओके। इसी तरीके से फोर पेन, क्योंकि एटलीस्ट टू पेन की बात कर रहा है, जीरो बुक, जीरो पेन। तो इस तरीके से अगर हम केसेस की बात करें, यहाँ पे केसेस की बात करें, नंबर ऑफ केसेस की बात करें, वो बहुत बड़ा हो जाएगा। यानी कि हम इस क्वेश्चंस को केस मेकिंग से नहीं करेंगे। अगर मैं केस मेकिंग से करूंगा तो ये क्वेश्चंस देखिए कितना बड़ा हो जाएगा, क्योंकि जहां पे एनी नंबर ऑफ आर्टिकल की बात हो जाती है, एनी नंबर ऑफ आर्टिकल, यानी कि वहां पे कुछ भी हमें डिफाइंड नहीं है। अगर तीनों आर्टिकल के लिए कुछ मुझे डिफाइन कर देता, तीनों आर्टिकल के लिए कुछ मुझे डिफाइन कर देता, एनी नंबर ऑफ आर्टिकल में क्या हो जाएगा, फोर बुक को कभी मैं जीरो लूंगा, कभी वन लूंगा, कभी टू लूंगा, कभी थ्री लूंगा, कभी फोर ले लूंगा, यानी कि कोई फिक्स यहाँ पे नहीं है। मैं किसी भी केस के साथ जीरो भी ले सकता हूँ, वन भी ले सकता हूँ, टू भी ले सकता हूँ, थ्री भी ले सकता हूँ, फोर भी ले सकता हूँ। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे नंबर ऑफ केसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। हियर नंबर ऑफ केसेस की अगर हम बात करें, number of cases are much more, much more, okay, बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। यानी कि ऐसा भी हो सिचुएशन आ सकता है, आ, ये number of cases much more, ऐसा भी सिचुएशन आ सकता है कि कोई केस हमसे मिस हो जाए। तो हम ऐसे सवालों को इस तरीके से नहीं करते हैं, इसको किसी दूसरे मेथड से करते हैं, वो हम सीखने का यहाँ पे प्रयास करेंगे। ओके, तो ऐसे सवालों को लिखेंगे, here apply this method, okay, here apply this method due to not given, due to not given how many number of, how many number of things can be taken, can be taken properly. Okay, कोई भी यहाँ पे थिंग्स किस तरीके से लेना है वो प्रॉपर वे में मुझे नहीं दिया गया है। प्रॉपर वे में अगर मुझे नहीं दिया गया है तो हम क्या करेंगे, पेन्स के लिए अलग केस बनाएंगे। फॉर पेन्स की अगर हम बात करें, अगर पेन्स के केसेस को देखें तो इस पे क्या कंडीशन रखा है, पेन्स के लिए कह रखा है कि at least two pen, at least two pen और मैक्सिमम कितना ले सकते हैं? फाइव। यानी कि हम क्या करेंगे, इस फाइव में से टू पेन को सेलेक्ट कर लिए एटलीस्ट, ये भी हमारे काम का हिस्सा है। या अगर मैं फाइव सी थ्री ले लिया, ये भी काम का हिस्सा है। फाइव सी फोर ले लिया, ये भी काम का हिस्सा है। फाइव सी फाइव ले लिया, ये भी काम का हिस्सा है। ये पेन का केसेस है, ये पेन का केसेस है, ओके। ये किसका केसेस है? ये पेन का केसेस है। अगर पेन के केसेस की अगर हम बात करें फॉर पेन्स की, पेन्स के केसेस की अगर हम बात करें तो फिर से मैं लिख ले रहा हूं, हमने मिनिमम टू पेन ले रखा है, ओके, मिनिमम टू पेन ले लिया और मैक्सिमम पांचों पेन मैं ले सकता हूं, okay. Five C four plus five C कितना ले सकते हैं? फाइव। ये हमारा पेन का केसेस हो गया, ओके। यानी कि हमने पेन के रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर दिया। इसीलिए फॉर पेंसिल की अगर हम बात करें, फॉर पेंसिल की अगर हम बात करें तो पेंसिल के केस में क्या कहा है, पेंसिल के केस में कोई रिस्ट्रिक्शन है ही नहीं, एनी नंबर ऑफ पेंसिल। इसका मतलब हम क्या ले सकते हैं, पेंसिल टोटल कितने हैं, टोटल पेंसिल फोर हैं, तो मैं फोर सी जीरो पेंसिल भी ले सकता हूँ, फोर सी वन भी ले सकता हूँ, फोर सी टू भी ले सकता हूँ, फोर सी थ्री भी ले सकता हूँ, फोर सी फोर यानी चारों पेंसिल को हम ले सकते हैं। और इसी तरीके से अगर हम बुक्स की बात करें, फॉर बुक्स की अगर हम बात करें तो बुक्स के केस में हमें कुछ कंडीशंस दिया है, कह रहा है कि at most two book required, okay. इसका मतलब हम बुक्स में अगर देखें तो चार सी जीरो बुक ले सकते हैं, या एक बुक ले सकते हैं, या दो बुक ले सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं ले सकते हैं। लेकिन ये केसेस हम एट ए टाइम लेना है, मुझे एट ए टाइम लेना है, तो हम क्या करेंगे, अगर इन सभी को मल्टीप्लाई कर देंगे तो इस क्वेश्चंस को रिवर्स वे में सोचना है। इस क्वेश्चंस को कैसे सोचना है, रिवर्स वे में सोचना है। टोटल नंबर ऑफ वेज यही हो जाएंगे, टोटल नंबर ऑफ वेज यही हो जाएंगे। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि हमें ऐसे क्वेश्चंस में जिसमें नंबर ऑफ आर्टिकल नहीं दिया है या जिसके ढेर सारे केसेस बन रहे हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस को मुझे रिवर्स वे में सोचना होता है कि पेन्स के सारे रिक्वायरमेंट को हम फुलफिल कर दें, पेंसिल के सारे रिक्वायरमेंट को हम फुलफिल कर दें, बुक्स के सारे रिक्वायरमेंट को हम फुलफिल कर दें, और एट ए टाइम इसे लेना है तो हम एट ए टाइम लेके इसको क्या कर दें, मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। ऐसे क्वेश्चंस को करने के इसी तरीके से करेंगे तभी हो पाएगा, अदरवाइज केस इसमें मिस भी हो सकता है, केस इसमें छूट भी सकता है, जिसमें काफी ज्यादा दिक्कत भी आ सकती है, ओके। तो उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। आज के लास्ट क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं, आज के लास्ट क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन एक IIT-JEE में पूछ लिया था, IIT-JEE मेंस में ये पूछा है 2016 में, ओके, 2016 में इसने ये कहा कि एक क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक है, बस ऐसे ही मैंने ले लिया। If n plus two C six upon n minus two P two equal to eleven, then n satisfied relation, n satisfied equation एक इक्वेशन यहाँ पे दिया है, मैं ऑप्शंस ले ले रहा हूँ। ए ऑप्शन है n square plus n minus one ten equal to zero. B option यहाँ पे दिया है n square plus two n minus eighty equal to zero. C option की अगर हम बात करें तो n square plus three n minus one zero eight equal to zero. D option की अगर हम बात करें तो n square plus five n minus eighty four equal to zero. Okay, तो यह बहुत ही बेसिक है लेकिन लॉजिकल भी है। अब जब ये चैप्टर स्टार्ट होता है तो एनसीआर nPr की वैल्यू बता ही दिया जाता है। ओके, तो अगर आपको याद हो तो एनसीआर की वैल्यू को अगर हम लिखें नोट करके, एनसीआर की वैल्यू होती है n factorial upon r factorial n minus r factorial. Okay, n minus r factorial. इसी तरीके से nPr की वैल्यू को अगर हम लोग देखें तो n factorial upon n minus r का फैक्टोरियल, बस इतना होता है। इन दोनों की हेल्प से हम इसको सॉल्व कर लेंगे। ओके, तो सिंप्लीफाई करेंगे इसको। सिंप्लीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे अगर मैं एक, एक लाइन क्वेश्चन को लिख लूं, एन सी सिक्स ओके अपॉन में n minus two, n minus two p two equal to eleven. Okay, इसको मैं एक्सपेंड कर दे रहा हूं कि n plus two factorial upon n plus two minus six का फैक्टोरियल इंटू सिक्स का फैक्टोरियल। ऑलराइट, ओके, आगे अगर हम लोग बढ़ें तो अपान वाले केस में देखेंगे n माइनस टू का फैक्टोरियल अपान में अगर हम लोग देखें तो n minus two n minus two minus two का क्या लिखेंगे फैक्टोरियल। ऑलराइट, इक्वल टू कितना लिखेंगे इलेवन। सिंप्लीफाई कर लेंगे इसको, n प्लस टू फैक्टोरियल और यहाँ पे लिखेंगे n माइनस फोर का फैक्टोरियल। डिनोमिनेटर की अगर हम बात करें इक्वल टू इलेवन कर दे रहे हैं, डिनोमिनेटर में हमारा आ जाएगा n माइनस टू का फैक्टोरियल, n माइनस टू का फैक्टोरियल, n माइनस टू का फैक्टोरियल, ओके, इनटू इनटू अगर हम बात करें यहाँ पे जो बचेगा हमारे पास सिक्स फैक्टोरियल और n माइनस फोर का factorial, six factorial into n minus four का factorial, n minus four n minus four cancel to each other. Okay, तो जो बचेगा उसको मैं लिख ले रहा हूं n प्लस टू का फैक्टोरियल अपान में लिखेंगे six factorial n minus two का फैक्टोरियल इक्वल टू कितना लिखेंगे इलेवन। ओके, थोड़ा सा फर्दर इसको सिंप्लीफाई करेंगे। ओके, तो यहां से हम कर सकते हैं n plus two, all right, N plus one alright n n minus one okay n minus two का फैक्टोरियल अपॉन में सिक्स फैक्टोरियल को मैं लिख सकता हूँ six five four three two one into n minus two का यहाँ पे factorial equal to eleven okay simplification है, कुछ भी इसमें दम नहीं है ओके आगे अगर हम लोग बढ़ें तो हमारे पास मिलेगा n plus two n plus one alright n n minus one alright n minus two factorial cancel to each other upon में अगर हम लोग देखें तो इसको सिंप्लीफाई कर ही दे रहे हैं। Eleven into six into five into four into three into two into one alright अब इसको थोड़ा सा और हम सिंप्लीफाई करें तो यहाँ पे कुछ ऐसा भी नजर आ सकता है कि n plus two alright n plus one alright n n minus one alright eleven अगर मैं फाइव में टू का मल्टीप्लाई कर दूं तो कितना हो जाएगा टेन ओके इसी तरीके से हमारे पास अभी क्या बचा सिक्स फोर थ्री ओके छः चौके चौबीस चौबीस दिया कितना हो जाता है बहत्तर ओके वन का कोई मतलब नहीं। और थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करें n plus two alright n plus one alright n n minus one okay equal to यहाँ पे लिख सकते हैं इलेवन इंटू टेन और इसको मैं लिख सकता हूँ नाइन इंटू एट ऑलराइट आप देखिएगा, समझिएगा, यहाँ पे चार टर्म है, थोड़ा सा कोरिलेट करेंगे। एक टर्म ये है, एक टर्म ये है, दूसरा ये, चौथा ये ओके इलेवन टेन नाइन एट। अगर मैं यहाँ पे n की जगह पे देखूं, from here we can say that from clearly from here from here n equal to कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। आप देख सकते हैं कि नौ में दो को जोड़ेंगे कितना आ जाएगा ग्यारह, नौ में एक को जोड़ेंगे कितना आ जाएगा टेन, नौ और नौ माइनस एक आठ। इसका मतलब यहाँ पे n की वैल्यू हमने नाइन को ऑब्टेन कर लिया। अब हमारे पास दो रास्ते हैं ओके हम या तो इन सभी क्वाड्रेटिक को सॉल्व करें, सॉल्व करना ठीक नहीं समझते हैं। अगर मैं n की वैल्यू को यहाँ से फेच कर लिया, n की वैल्यू को यहाँ से फेच कर लिया, तो हम क्या करेंगे, इन ऑप्शंस में, इन ऑप्शंस में रख के टैली कर लेंगे। ऑप्शन नंबर ए को चेक करेंगे okay for option number A, यहाँ पे for option A, for option A, option A की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हमारा ये है कि n square plus n minus one one ten equal to zero okay n की वैल्यू को यहाँ से अगर मैंने फेच कर लिया, नौ का स्क्वायर प्लस नौ माइनस वन वन टेन कितना आ जाएगा, इक्यासी प्लस नौ माइनस वन वन टेन कितना आ जाएगा, यानी कि ये आ जाएगा नौ ninety, ninety minus one one ten not equal to zero, that means कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, गलत, ऑप्शन नंबर ए रॉन्ग हो जाएगा। For option B, for option B, option B की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर बी को यहाँ से हम देख सकते हैं N square plus two n minus eighty equal to zero, इसको चेक करेंगे तो नौ का स्क्वायर प्लस नौ गुणे दो माइनस एट्टी, अगर इसको चेक करें तो कितना हो जाएगा, एटी वन प्लस नौ दो अट्ठारह माइनस एट्टी, ये कितना आ जाएगा, आठ एक नौ और आठ एक नौ, ninety nine minus eighty not equal to zero. That means कि ऑप्शन नंबर बी भी यहाँ पे क्या है, करेक्ट नहीं है। ऑप्शन नंबर सी को चेक करेंगे, for option number C, for option C, okay, for option C, C की अगर हम बात करें तो n square plus three n minus one zero eight equal to zero, okay. तो इसमें एन की वैल्यू को पुट करेंगे, नौ का square plus three into nine minus one zero eight equal to check करेंगे, इक्यासी नौ तीन सत्ताईस माइनस वन जीरो एट, तो यहाँ पे देखेंगे सात एक आठ और आठ दो दस, one zero eight minus one zero eight equal to zero, that means कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट। तो इस हिसाब से यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, ऑप्शंस को चेक कर सकते हैं। दूसरा रास्ता ये है कि जो कि डिफिकल्ट भी होगा, आप क्वाड्रेटिक को सॉल्व करिए, ये ज़रूरी नहीं है कि सारे ऑप्शंस यहाँ पे क्वाड्रेटिक के सॉल्व हो ही जाएंगे, ओके। तो यहाँ से हम ऐसे इसको सॉल्व भी कर सकते हैं। सॉल्व करने पे n की वैल्यूज आएंगी, किसको मुझे रखना है, n की पॉजिटिव वैल्यू को मुझे रखना है, नेगेटिव वैल्यू को मुझे क्या करना रहेगा, डिस्कार्ड कर देना रहेगा। तो उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। बहुत ही आसान है, बहुत ही बेसिक है। ए, ऐसा क्वेश्चन पूछ लेता है ताकि एक बैलेंस बना रहे, क्वेश्चंस में भी एक बैलेंस बना रहे कि कभी ऐसा ना हो कि बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछ लिया गया, ओके। तो उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। अच्छा, डिस्क्रिप्शन को चेक करना आप ना भूलिए, क्योंकि डिस्क्रिप्शन में हम वीडियो के लिंक को प्रोवाइड कर देते हैं, आप वहां से नोट्स को डाउनलोड भी कर सकते हैं, ओके। तो उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, कुछ अच्छे क्वेश्चंस के साथ मिलेंगे और कुछ टॉपिक्स को भी, नए नए टॉपिक्स को भी इंक्लूड करेंगे, ओके। कुछ टॉपिक्स भी नए लेंगे और टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे, कुछ IIT-JEE के क्वेश्चंस भी कराएंगे, क्योंकि धीरे-धीरे कॉम्बिनेशंस को हम लोग ख़त्म करने के कगार पे आ गए हैं और जैसे ही कॉम्बिनेशन ख़त्म होगा हम स्टार्ट कर लेंगे परम्यूटेशन, ओके। तो उम्मीद करते हैं ये समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जो कि काफ़ी अच्छा होगा और इंटरेस्टिंग होगा, काफ़ी अच्छा होगा और इंटरेस्टिंग होगा, और उसमें हम टॉपिक्स को भी आ, लेके आएंगे, कुछ अच्छे टॉपिक्स, जैसे कि आज हमने आ, और, और केस मेकिंग का यहाँ पे हमने देखा, केस मेकिंग को किस तरीके से प्रोसीड करते हैं और इस पे किस तरीके से क्वेश्चंस को करते हैं, ओके। तो उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।